माँम, वन क्वेस्चिन, इस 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 पर कुछ कहना चाहते हैंगे? कहना जादा कुछ नहीं है, अब तक प्रियांका जी गेस्ट रोल करते थे, हर एलेक्शन में आते थे और उनके माता जी के लिए, उनके बाई के लिए कैमपेन करके वापस चेले जाते थे, आज उनको पार्टी ने एक पर्मनेंट रोल दिया है, तो शायद वो अब हमेशा ही बात करने लगेंगे, लेकिन मेरा पूरे देश से और प्रियांका जी से भी ये रिक्वेस्ट है, कि सिर्फ बातों से कुछ होने वाला नहीं है, सतर साल आपको लोगों ने ओपर्चुनिटी दिया है, काफी बार कॉंग्रेस पार्टी को नाशनल लेवल पे हरे एक स्टेट में भी जिता के लोगों ने देख लिया है, आपको आजमाया है हमने पूरे देश के जनता ने, लेकिन जादा कुछ रिजल्ट मिला नहीं है, तो मेरा प्रियांका जी से रिक्वेस्ट ये है, कि as a woman you have entered the politics, taken a decisive role in Congress Party, I hope you will at least work for making sure you know whatever you promise will come true, क्योंकि yesterday we have seen Rahul जी talking about minimum guarantee program for poor people, minimum wage guarantee for poor people, but we have also seen Indira ji talk about गरीभी हटाओ, तो उनके party में उनके दादी जी से लेकर पोते तक यही बात कर रहे है कि गरीभी हटाओ, गरीभी हटाओ, हम कह रहे है कि बात करना छोड़ दो, काम करना शुरू करो, चाहे वो प्रियांका जी होने दीजे, राहुल जी होने द काम अब जब करेंगे, तो we will certainly welcome you as people of this country.